हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस आईएसएल के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Bengaluru FC versus East Bengal FC के बीच। तो इस सीजन ईस्ट बंगाल एफसी में बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हुई है, कई सारे यहाँ पे न्यू प्लेयर्स आए हैं, एक न्यू मैनेजर भी यहाँ पे आए जो कि कार्लोस कोड्राट खुद फॉर्मर बेंगलुरु एफसी मैनेजर थे, अब वो ईस्ट बंगाल एफसी के मैनेजर हैं। और अभी तक स्टार्टिंग दो मैचेस में जो ईस्ट बंगाल एफसी का परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है। इनके जो अपोनेंट है बेंगलुरु एफसी लास्ट सीजन के फाइनलिस्ट है, रनर अप हैं आईएसएल के। सीजन की शुरुआत इनकी ज़्यादा अच्छी नहीं रही है, स्टार्टिंग दोनों मैचेस ये हारे हैं। ऑल्दो ये मैच इनके घर में जरूर है, बट इस मैच में बेंगलुरु जो है ना अपने दो मेन प्लेयर्स सुरेश और नौरम रोशन सिंह के बिना खेलेगी। दोनों को लास्ट मैच में रेड कार्ड मिला था, तो कहीं ना कहीं इस मैच में भी बेंगलुरु बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन में नज़र नहीं आ रही। लेकिन लास्ट सीजन भी आपको याद होगा बेंगलुरु की सीजन की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी, स्टार्ट के वो चार पांच मैचेस हारे थे, बट उसके बाद उन्होंने जो टर्न अराउंड किया था ना वो गजब का था। लास्ट फिर वो लगातार आठ नौ मैचेस जीत के जो है प्लेऑफ में अपनी जगह बनाई और फाइनल तक भी पहुंच गए थे। तो बेंगलुरु की शुरुआत अच्छी जरूर नहीं रही है, लेकिन इस टीम को हम जो है अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। एक बार मैं आपको दोनों टीम का प्रीवियस मैच का रिजल्ट दिखाता हूं। तो बेंगलुरु जो है अपना last match one nil narrow margin से मोहन बगान सुपर जायंट से हारी और इससे पहला वाला भी वो हार गए थे। वहीं ईस्ट बंगाल एफसी ने अपने लास्ट मैच में टू वन से हैदराबाद एफसी को हराया। इससे पहला वाला मैच उन्होंने ड्रॉ खेला था आई थिंक जमशेदपुर के अगेंस्ट, ये वाला वो जीत गए थे जो लास्ट है। टू वन से उन्होंने हराया हैदराबाद को, जो दोनों गोल आए उनके टेलिस्मैन क्लेटन सिल्वा ने स्कोर किए थे। फिलहाल ये मैच बेंगलुरु के होम में है। अब ऐसा नहीं है बेंगलुरु दो मैचेस में खराब खेली तो इसमें नहीं जीत सकती, श्योरली वो इस मैच में जीतने को कैपेबल है। लेकिन इस मैच के लिए मैं बैक करूंगा ईस्ट बंगाल एफसी को, बिकॉज रीजन मैंने आपको बताया बेंगलुरु अपने दो कोर मेन टीम के प्लेयर्स के बिना खेल लिया और कहीं ना कहीं मुझे अभी अटैकिंग वाइज बहुत ज़्यादा एक कन्विंस नहीं कर रहे। वहीं दूसरी तरफ ईस्ट बंगाल बहुत अच्छा फुटबॉल खेल लिया है, इसे देखते अभी मैं एक नैरो ईस्ट बंगाल विक्ट्री के लिए जा रहा हूं, तो मैं ईस्ट बंगाल को बैक कर रहा हूं। लेकिन अगर ये मैच ड्रॉ होता है, बेंगलुरु अपने घर में एक नैरो विक्ट्री प्रोड्यूस कर लेती है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा। बट जिस तरह की शुरुआत रही है ईस्ट बंगाल की, उसे देखते हुए मैं यहाँ पे बैक करूंगा ईस्ट बंगाल एफसी को। तो गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले बात ईस्ट बंगाल एफसी की करते हैं। ये फेवरेट्स है मेरे अकॉर्डिंग। अभी मैं इनके ज़्यादा यानी कि मैं सिक्स या seven player East Bengal FC के पिक करने वाला हूँ।
तो ईस्ट बंगाल एफसी की प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। प्रभ सुखन सिंह गिल इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर हैं निशु कुमार, हरमनजोत खाबरा, पाडो और मंदाराव देसाई। फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं ईस्ट बंगाल को करूंगा, because attacking wise Bengaluru ज़्यादा अच्छा नहीं कर रही है और जो उनके मैनेजर है वो ज़्यादा डिफेंसिव फुटबॉल ही खिलाते हैं। इस वजह से मैं मैक्सिमम डिफेंडर ईस्ट बंगाल के पिक कर रहा हूँ। अगर आप श्योर है इनकी लो स्कोरिंग वन नील टाइप की विक्ट्री होगी तो आप चारों के चारों भी पिक कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जा रहा हूँ तो मैं कोई तीन ही डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। फिलहाल यहाँ से मेरी टॉप टू चॉइस है पाडो एंड निशु कुमार, इन दोनों को मैं श्योरली पिक करूंगा। पाडो जो है इनके डिफेंस के लीडर है, हेडर में अच्छे हैं, डिफेंस वाइज अभी तक बहुत सॉलिड रहे दोनों मैचेस में, पासेस भी करते हैं, तो मैं इनको पिक कर रहा हूँ। जो निशु कुमार है ये और हरमनजोत खाबरा दोनों फॉर्मर बेंगलुरु एफसी प्लेयर है। निशु कुमार जो है अटैकिंग वाइज भी बहुत अच्छे हैं और डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। अब जो थर्ड चॉइस है ना, अभी के लिए मैं मंदार राव देसाई के साथ गया हूँ, बट पर्सनली मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है क्योंकि ये इनकंसिस्टेंट है, बट अभी तक दो मैचेस में अच्छे दिखे हैं, खासतौर पर अटैकिंग वाइज अच्छा कर रहे हैं। जबकि जो खाबरा है ना, जब ये राइट बैक पोजीशन में खेलते हैं ये वहाँ से अटैक बहुत करते हैं, सेंटर बैक पोजीशन में खेलते हुए इनका अटैकिंग आउटपुट जो है रिस्ट्रिक्ट हो रहा है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं दे पा रहे। ऑल्दो हेडर में जरूर गोल लगा सकते हैं, लेकिन अभी मैंने हरमनजोत खाबरा ड्रॉप किया है, मैं जा रहा हूँ पाडो, निशु कुमार और मंदाराव देसाई के साथ। आप मंदाराव देसाई वाले प्लेस में हरमनजोत खाबरा को पिक करके चल सकते हैं, या आप चाहे तो चारों ही डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। शौविक चक्रवर्ती को मैं इग्नोर कर रहा हूँ मिडफील्ड में, मिनट से श्योर नहीं है, दोनों मैचेस में जल्दी सब्सिट्यूट हुए, कुछ खास किया भी नहीं। मैं साउल क्रेस्पो और बोरखा हरेरा को इन दोनों को गारंटीड पिक करूंगा। साउल क्रेस्पो एक ऐसा प्लेयर है जो आपको बिना गोल असिस्ट के गारंटीड 25, 30, 35 पॉइंट दे देगा, कॉर्नर्स वगैरह भी लेता है, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव प्लेयर है और असिस्ट पोटेंशियल बहुत तगड़ा है, गोल्स ओकेजनली मारते हैं लेकिन असिस्ट काफ़ी देते हैं, तो मैं साउल क्रेस्पो को पिक कर रहा हूँ। हरेरा अटैकिंग मिडफील्डर है जो goal assist chance create on target हर चीज़ के पॉइंट देगा। लास्ट मैच में भी कई बार गोल मारने के क्लोज है, अच्छे एरियाज में आ रहा था, तो मैं बोरखा हरेरा को ही पिक करके चल रहा हूँ। क्लेटन सिल्वा टेलिस्मैन है ईस्ट बंगाल एफसी के, लास्ट सीजन भी टॉप स्कोरर थे, अभी तक इस सीजन भी दो गोल ऑलरेडी स्कोर कर चुके हैं। क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे, पेनल्टी टेकर भी यही है। और जिनको नहीं पता बता दूं, खाबरा और निशु कुमार की तरह ये भी फॉर्मर बेंगलुरु एफसी प्लेयर है, तो अपने प्रीवियस क्लब के अगेंस्ट खेलने वाले हैं, तो मैं क्लेटन सिल्वा को भी गारंटीड पिक करूंगा। नंद कुमार शेखर और नौरम महेश सिंह में आप किसी एक को पिक कर सकते हैं, मैं जा रहा हूँ नौरम महेश सिंह के साथ। एनी डे मेरे अकॉर्डिंग है नंदा कुमार शेखर से बेटर प्लेयर है, ऑल्दो नंदा की भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक थी, बट मुझे इनकंसिस्टेंट लगते हैं, जबकि महेश जो इंडियन नेशनल टीम के लिए भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे रिसेंटली, वो मेरे according one of the best Indian player है बेंगलुरु के। गोल कर सकते हैं, असिस्ट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी ऑफर करते हैं। लेकिन स्टार्टिंग दो मैचेस में महेश ने बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं दिए। इन केस में भी आपको लगता है इस मैच में भी शायद इनका गोल असिस्ट में कॉन्ट्रीब्यूशन ना आए, तो आप चाहे तो नौरम महेश सिंह को हटा के सीधे सीधे फोर्थ डिफेंडर खाबरा ले सकते हैं, बट अभी मैं इस मैच में महेश पे ट्रस्ट करके पिक करके चल रहा हूँ। दूसरा जो महेश है साउल क्रेस्पो के साथ कॉर्नर भी शेयर करेंगे, इस वजह से भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये ईस्ट बंगाल एफसी की इलेवन थी जो मैंने अभी के लिए सात प्लेयर्स यहाँ से लिए।
मैं पाडो, मंदाराव देसाई और निशु कुमार को डिफेंस से ले गया। इसके अलावा मैंने बोरखा हरेरा क्रेस्पो को मिडफील्ड से और क्लिटन सिल्वा और नौरम महेश सिंह को पिक किया फॉरवर्ड सेक्शन से। बाकी पेनाल्टी सिल्वा लेंगे। स्टेट इनके थे नहीं अभी तक, दो गोल हुए और दोनों गोल जो है क्लिटन सिल्वा ने स्कोर किए हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट बेंगलुरु एफसी की। तो गुरप्रीत सिंह संधू इनके गोलकीपर होंगे। मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा अटैक करेगी ईस्ट बंगाल एफसी, तो मैं गोलकीपर गुरप्रीत सिंह संधू जो India के बेस्ट गोलकीपर माने जाते हैं उनको पिक कर रहा हूँ। बहुत अच्छे शॉट स्टॉपर हैं। बैक थ्री में खेलते हैं जिसमें पराग श्रीवास, युवानोविक और डमियानोविक इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा नमग्याल भूटिया और जेसल कर्नेरो दो विंग बैक्स हैं और ये पांचों डिफेंडर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। फिलहाल मैं तीन डिफेंडर ले आ रहा हूँ ईस्ट बंगाल से, लेकिन यहाँ से भी मैं एक डिफेंडर ले आऊंगा because ये मैच मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा इसमें गोल्स नहीं आएंगे डिफेंसिव वाइज, इस वजह से मैं ज़्यादा प्लेयर पिक कर रहा हूँ। अगर रोशन खेलते हो मेरी नंबर वन चॉइस रहते, वो सस्पेंडेड है। उनके एब्सेंस में जो इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस है वो है डमियानोविक, जो इनके लेफ्ट सेंटर बैक है। ये मुझे डिफेंसिव वाइज सबसे ज़्यादा अभी तक सॉलिड लगे, फॉर्मर मोहन बगान डिफेंडर हैं, हेडर में भी अच्छे हैं और टैकलिंग इंटरसेप्शन वाइज भी अच्छे हैं, पासेस भी करते हैं। तो अभी मैं एक डिफेंडर ले आ रहा हूँ, वो है डमियानोविक। बाकी जोवानोविक भी ओके ओके है। नमग्याल भूटिया अटैकिंग वाइज तो अच्छे है ना, लेकिन ये डिफेंसिव बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, इस वजह से ज़्यादा पॉइंट नहीं दे रहे और अटैकिंग आउटपुट भी ज़्यादा नहीं आ रहा, बट ये बहुत एडवांस खेल रहे हैं तो मैं भी पॉइंट लेना ले सकते हैं। बाकी जो पराग श्रीवास है, लास्ट मैच में इनके डिफेंसिव पॉइंट तो आ गए थे बट कंसिस्टेंट नहीं है, तो अभी मैं डमियानोविक ले रहा हूँ। मैं भी एक से ज़्यादा लेने या तो पॉइंट ले सकते हैं नमग्याल भूटिया पे, या आप युवानोविक या पराग श्रीवास में किसी एक के साथ जा सकते हैं। बाकी जैसल करने ने कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, इनकंसिस्टेंट है, मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। मिडफील्ड में मैं हावी हर्नांडिस को गारंटीड पिक करूंगा, जो लास्ट सीजन भी बेंगलुरु एफसी का one of the best player था, इस सीजन भी one of the best player है। तो हावी अभी तक वैसे स्टार्टिंग दो मैचेस में ज़्यादा खास किया नहीं, बट हम इन्हें अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, इनका दिन होगा इजीली गोल असिस्ट हर चीज़ के पॉइंट देंगे, तो मैं हावी हर्नांडिस को गारंटीड पिक करके चल रहा हूँ। विंडोर्फ ने अभी तक कुछ खास किया नहीं है, ऐसा भी हो सकता है स्टार्टिंग अगर सीधे सीधे कर्टिस मेंस खेले, बट मुझे लगता है सुरेश नहीं है तो उनके एब्सेंस में वेंडॉप को मौका मिल सकता है। इनका जल्दी सब्स्टिट्यूट होने का चांस है, हो सकता है सेकंड हाफ में अगर बेंगलुरु खराब सिचुएशन में हो तो मेन अंदर आ जाए कर्टिस मेन, इस वजह से मैं वेंडॉप को पिक नहीं कर रहा हूँ। रोहित कुमार श्योरली आपके लिए एक ऑप्शन होंगे, पर्सनली ये प्लेयर मुझे काफी सही लगता है, डिफेंसिव भी अच्छा और ओकेजनली गोल असिस्ट कर सकता है। फिलहाल मैं रोहित को एडजस्ट नहीं कर पाया था, लेकिन एनी डे अगर आपको मे भी इनका डिफेंडर एक भी नहीं लिया ना, आप डोमिनिक नहीं ले रहे या आपको लग रहा फॉरवर्ड में मैं छेत्री लेने वाला हूँ उनका गोल असिस्ट नहीं आएगा, तो आप तब रोहित कुमार को श्योरली एडजस्ट कर सकते हैं, बट अभी मैंने रोहित कुमार को भी पिक नहीं किया।
शिव शक्ति नारायणन अभी तक फ्लॉप रहे हैं दोनों मैचेस में और इनके लिए मेरे पास स्पेस भी नहीं था फॉरवर्ड में। दूसरा, बिना गोल असिस्ट के बहुत पॉइंट भी नहीं दे रहे। लास्ट सीजन तो अच्छा गया था, अच्छा टैलेंटेड स्किलफुल प्लेयर है, अभी तक बहुत अच्छा नहीं किया, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। मैं captain legend Sunil Chhetri sir को श्योरली रिकमेंड करूंगा, बेंगलुरु एफसी के टेलिस्मैन है। ऑल दो लास्ट सीजन जो इनके मैनेजर थे इनको मौके ज़्यादा नहीं दे रहे थे, बट I think इस सीजन इनको अच्छे खासे चांसेस मिलेंगे। रिसेंट फॉर्म हमेशा ही अच्छी रहती है इंडियन नेशनल टीम के लिए, तो, तो मैं इनको गारंटीड पिक करूंगा। ये पिच में हुए तो पेनाल्टी भी लेंगे, बट इन केस ऐसा भी हो सकता है ना क्योंकि इन तक सर्विस ही नहीं जाती है तो ये शायद बहुत ज़्यादा अच्छा ना कर पाए। आपको लगता है इनका ऑफ डे जाएगा या बेंगलुरु स्कोर नहीं कर पाएगी तो आप छेत्री को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। उस केस में आप इनके वाले प्लेस में मिडफील्ड में सीधे सीधे रोहित कुमार ले सकते हैं या डिफेंडर लेने तो भूटिया या युवानोविक में किसी एक डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। बट अभी मैं बेंगलुरु एट होम है तो मैं सुनील छेत्री को गारंटीड पिक करके चल रहा हूँ। तो ये बेंगलुरु एफसी की इलेवन थी, जो मैंने चार प्लेयर लिए, मैं गोलकीपर ले गया, मैं डमियानोविक ले गया, इसके अलावा मैंने पिक किया है हावी हर्नांडिस और सुनील छेत्री को। बाकी जो पेनल्टी है मोस्ट प्रोबेबली छेत्री लेंगे। स्टार्ट इनके थे नहीं, एक गोल जो आया है वो कर्टिस मेन ने अभी तक स्कोर किया है। फिलहाल जो मेरी prediction है, मैं एक नैरो वन नील या एक narrow two one East Bengal FC victory के साथ जा रहा हूँ। लेकिन अगर ये ड्रॉ होता है या बेंगलुरु अपने घर में ईस्ट बंगाल को हरा देती है तो भी कोई सरप्राइजिंग रिजल्ट नहीं होगा। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर जो मैंने लिए वो लिए गुरप्रीत सिंह संधू बेंगलुरु के, उनके एक डिफेंडर डमियानोविक लिए, तीन मैंने डिफेंडर लिए ईस्ट बंगाल से, पाडो हैं, मंदार राव देसाई है और निशु कुमार है। मिडफील्ड में मैंने पिक किया है हावी हर्नांडिस और वहां से मैंने पिक किया बोरखा हरेरा और साउल क्रेस्पो। फॉरवर्ड में छेत्री है, नौरम महेश सिंह है और मैंने क्लेटन सिल्वा को पिक करके कैप्टन किया, जो कि एक safe and default captaincy option रहेंगे। वाइस कैप्टनसी अगर आप ईस्ट बंगाल को बैक कर रहे हैं तो हरेरा अच्छे ऑप्शन है, साउल अच्छे ऑप्शन है। हल्का सा रिस्क लेना है, आप महेश पे भी ट्रस्ट करके नौरम महेश सिंह को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। किसी को लग रहा है क्लोज मैच होगा तो वो हावी हर्नांडिस या छेत्री में किसी एक को अपना वीसी कर सकता है। इन केस अगर आपको लगता है बिल्कुल ही लो मैच होगा और महेश सिंह का गोल असिस्ट में कंट्रीब्यूशन नहीं आएगा तो आप नौरम महेश सिंह हटा के फोर्थ डिफेंडर भी ले सकते हैं, जो होगा हरमनजोत खाबरा ईस्ट बंगाल का। अगर आपको लगता है छेत्री का गोल असिस्ट नहीं आएगा और बेंगलुरु गारंटीड स्कोर नहीं करेगी तो आप छेत्री वाले प्लेस में भी या तो मिडफील्ड में रोहित कुमार ले सकते हैं या डिफेंस में स्पॉट है तो आप योवानोविक या नमग्याल भूटिया में किसी एक को पिक करके चल सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ड्राफ्ट टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।